नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। बता दें, एक ही महागठबंधन में रहने के बावजूद भी लालू प्रसाद यादव और Nitish Kumar अलग-अलग रास्तों पर कभी-कभी चलते नजर आते हैं। आपको बता दें कि Nitish Kumar जहां एक तरफ भाजपा नेता दीनदयाल उपाध्याय की जयंती कार्यक्रम में शामिल होने जाते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Nitish Kumar कांग्रेस द्वारा आयोजित bihar के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह के समारोह से बचते नजर आते हैं। तो क्या है इस पूरे मामले की Inside Story, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। bihar के सीएम Nitish Kumar के विपक्षी गठबंधन यानी कि इंडिया अलायंस से नाराज होने के कयास लगातार लगाए जा रहे हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि Nitish Kumar का अंदाज यूं ही नहीं बदला है। अगर उन्होंने पीएम बनने से इनकार कर दिया और वह और 2025 में तेजस्वी की ताजपोशी का खुद ही ऐलान कर दिया, तो इसके पीछे नीतीश की सुचिंतित रणनीति है। वे खलिहर नहीं बैठने वाले। कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व ने विपक्षी गठबंधन में नीतीश का कद तो घटा ही दिया, अब आरजेडी भी उनको भाव देने से बच रही है। बताते चले कि पॉलिटिकल एक्सपर्ट मानते हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर नीतीश को कांग्रेस भाव नहीं दे रही है, तो इसकी वजह स्पष्ट है कि पार्टी ने राहुल गांधी को पीएम फेस बनाने का फैसला कर लिया है। खुद राहुल गांधी ने इस बारे में तो कभी खुद नहीं कहा, लेकिन कांग्रेस के सीनियर लीडर समय-समय पर इसे दोहराते रहे हैं। जहां तक bihar का सवाल है तो आरजेडी और जेडीयू में अभी तक बढ़िया अंडरस्टैंडिंग है। बता दें, हाल के दिनों में एक नई बात देखने को मिली है, जहां महागठबंधन का साथी बनने के बाद Lalu Yadav के घर Nitish Kumar की आवाजाही लगी रहती है। बिना बुलाए Nitish Kumar उनके जब तक घर चले जाते हैं। अब तो लालू प्रसाद यादव भी नीतीश के आवास पर बेधड़क पहुंच जाते हैं। दोनों के बीच लंबी बतकही नहीं होती, कभी 15 मिनट तो कभी आधा घंटा दोनों बातचीत करते हैं। क्या बातचीत होती है ये कोई पक्ष नहीं बताता, पर इतना तो तय है कि दोनों की बातचीत के केंद्र में राजनीति ही होगी। बातचीत सिर्फ हालचाल तक ही सीमित नहीं होगी। अगले साल लोकसभा का चुनाव है तो 2025 में bihar विधानसभा का भी चुनाव है। नीतीश ने 2025 का चुनाव आरजेडी नेता और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के नेतृत्व में लड़े जाने की पहल की घोषणा कर दी है। बता दें, पीएम की रेस में भी उन्होंने खुद को बाहर कर लिया है। ऐसे में दोनों बड़े नेताओं के बीच मुलाकात में इस पर चर्चा तो जरूर होगी। आपको बता दें कि कांग्रेस मुख्यालय सदाकत आश्रम में bihar के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह की जयंती मनाई गई। कांग्रेस ने इस कार्यक्रम का आयोजन किया था। भाजपा नेता दीनदयाल उपाध्याय की जयंती में शिरकत करने वाले सीएम Nitish Kumar कांग्रेस के आयोजन में शामिल नहीं हुए, जबकि मुख्य अतिथि के रूप में आरजेडी नेता लालू प्रसाद यादव हाजिर रहे।
हालांकि बड़े लोगों को जाति के चश्मे से देखना उचित नहीं, लेकिन इस आयोजन में लालू के शामिल होने के सियासी मायने यही निकाले गए कि मुस्लिम यादव यानी कि एम वाई समीकरण की राजनीति करने वाले और भूरा बाल यानी कि भूमिहार, राजपूत, ब्राह्मण और लाला का नारा देने वाले लालू का भूमिहार प्रेम कैसे जाग गया। इससे भी अधिक आश्चर्य लोगों को इस बात पर हुआ कि इंडिया का हिस्सा जेडीयू भी है तो nitish kumar क्यों नहीं गए। साथ ही आपको बता दें कि nitish kumar और लालू प्रसाद यादव की मुलाकातों का राज इसी में छिपा है कि कांग्रेस के कार्यक्रम में बहैसियत आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद शामिल हुए तो सीएम और गठबंधन में शामिल रहने के बावजूद nitish kumar ने क्यों दूरी बनाई। आपको बता दें कि जहां एक तरफ कहा जा रहा है कि इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ जो खबरें सामने निकल कर आ रही है उससे साफ जाहिर हो रहा है कि इंडिया अलायंस तो दूर की बात है, जो bihar में महागठबंधन की सरकार है उसी में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। आपकी इस वीडियो पे क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे news4nation।